हेलो दोस्तों, welcome back Preeti vlog Haldwani. तो मैं आज बनाने जा रही हूँ nimbu ka sanna. पहाड़ी व्यंजन है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट होता है इसका। और ख़ास तौर पे ठंडियों में तो इसको बहुत ही अच्छे से सभी लोग बनाते हैं और सभी लोग खाते हैं। तो मैं आप लोग को कैसे बनाते हैं इसको बनाना दिखाती हूँ और बहुत ही सरल और यूनिक तरीका है इसका। तो ये हमने नींबू छील लिए हैं और ये भांग है और हरी मिर्च, ये नींबू मैं छील रही हूँ। बहुत ही आसानी से छिल जाता है इसमें चाकू की मदद से। इसमें पहले चार कट लगा लिए जाते हैं, फिर उसके बाद इन्हें आराम से निकाल लो। नींबू बिल्कुल साफ छिला हुआ होना चाहिए। अब इसे हमने बीच से कट लगाया और इसे दो भागों में बांट लिया है। ये देखिए, अब इसकी चाकू की मदद से हम इसके पीसेस बना लेंगे और जो छिक्कल है उसे हम फेंक देंगे। छिक्कल बिल्कुल भी ना डालें क्योंकि छिक्कल मुंह में आता है ना तो स्वाद बिगड़ जाता है, इसलिए छिक्कल को हम लोग साइड रख देंगे एकदम। और एकदम फ्रेश फ्रेश नींबू के पीस ही डालेंगे इसमें। तो जब तक नींबू छिलते हैं मैं आपको बता दूं, ये जाड़ों में ही मिलता है और इसको ठंडियों में ही खाया जाता है धूप में बैठ के। इसका स्वाद ना दुगना हो जाता है धूप में बैठ के खाने से। तो ये मैं देखो कैसे पीसेस निकाल रही हूँ इसके और छिक्कल को मैं साइड रख दे रही हूँ। इसे सभी लोग खाते हैं, खासतौर पर महिलाओं का तो ये फेवरेट ही है। और अब ठंडियाँ आ गई हैं तो हम तो इसे कंटिन्यू बनाते ही रहेंगे लगातार ठंडियों में, बहुत मज़ा आता है। इसमें मूली भी हम लोग काट लेते हैं, देखो हमने मूली भी काटी हुई है और नींबू है और जो नमक मैंने आपको दिखाया था, भांग हमने पीसी है, मिर्च, नमक और थोड़ी सी हल्दी। ये मूली है और इस नमक को हमने सिलबट्टे में पीस लिया है और ये हमने चीनी डाल दी। इसमें गुड़ का भी प्रयोग करते हैं लेकिन हमने आज चीनी डाली है। चीनी से भी इसका स्वाद अच्छा आता है, गुड़ से भी अच्छा आता है। कुछ लोग इसमें शहद भी डालते हैं, तो आप लोग कुछ भी डाल सकते हैं मीठा करने के लिए। और जो इसका स्वाद है ना, मैं आपको बता दूं, बिना हाथ लगाए तो इसमें मज़ा ही नहीं आता है। चम्मच से बिल्कुल नहीं घुमाना चाहिए, उसमें स्वाद नहीं आता है। और हाथों से ही इसको मैस लेना चाहिए खूब अच्छे से। जो इसका रस है उसको निचोड़ लेना चाहिए, निकाल लेना चाहिए बहुत अच्छे से। ये देखिए हाथों की मदद से किस तरह निचोड़ा जा रहा है, क्या ज़बरदस्त मसाला दिख रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। और ये देखिए ये इसको ना बिना दही के भी खा सकते हैं और दही डाल के। कुछ लोगों को बिना दही के पसंद होता है तो हम लोगों ने साइड कर दिया है, कुछ को बिना दही का भी पसंद है और जिसको दही वाला पसंद है अब हम इसमें दही ऐड कर लेंगे। ये देखिए, दही एकदम अच्छा वाला होना चाहिए, ताज़ी दही होना चाहिए, खट्टा दही नहीं होना चाहिए, उससे मज़ा ख़राब हो जाता है। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हाथों की मदद से बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। क्या इसका टेक्सचर बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त आ गया है। मतलब बोलते बोलते ही मुंह में पानी भी आने लग गया है। ये देखिए, थोड़ी सी हम हल्दी भूल गए थे तो मैंने हल्दी अब डाली है इसमें। ये अच्छे से मिक्स हो गया है और दही थोड़ा कम हो गया था तो और डाल दिया है दही। तो अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe करें। जो नए हैं वो सब्सक्राइब तो ज़रूर ही करें और कमेंट भी ज़रूर करें।